आपको डॉलरेट और रियारेट से अपडेट करूँगा यानि कि आज का जो रेट है इससे अपडेट कर दूँगा मैं सबसे पहले हम डॉलरेट के मतलग कर बात करने मैं यहां पर एक चीज आप देख रहे होगे मेरे हाथ में यह पर्फ्यूम की पोटल है मैंने जब दो ठा क्या इसके ओपर यह भी बता रहता हूं मैं वैसे अंपोर्ट वगरा के उपर कुपंदी नहीं थी और मैं काफी पर्फ्यूम साथ लेकिया था तो यह फोर पोटल थी जी और आप देख रहीं यह इसमें इसका नाम है जी पोलो क्लफ बेवरेज हेल्स नाइन ऊपर पोलो व लगी थी मैंने फोर पोटल खरी दी और इसकी स्मेल भी मुझे काफी अच्छी लगी थी तो खुद के यूज के लिए मैंने रखी हुई है और आप यह भी लोलों में दुबारा से यह डिस्काउंट पर है जी हम पहले डालर रेट आपको पहले दिखा दू मैं देख लगी इंडिया 20-70 जी और बंग्रादेश की बात करें तो यहां पर आपको मिलेगा 23 टके 76 हलाले और अमराथी दरहम की बात करें तो 97 यानि एक रियाल के एक दरहम नहीं बनता है 97 उनके हलाले बनते हैं दरहम से तीन हलाले कांग और एक चीज़ यहां पर और कियर करूं मैं जब सफर किया साधिया के लिए तो मैं जई मेरा साजी तीन घंटे का स्टे था तो मसकत वहां टारी ते और जविए पर देखा किया आन पर इतनी किसम और 54 प्रोट लोग लेकर consultant उनमें एक बिल्कुल ये बोटल नहीं है ये बोटल बड़ी है यार वो इतने से था बिल्कुल चोटी सी उसमें एक घूंट होगा तो एक बैक बोल सकते हैं उसको वो यह आप बात आपको क्यों बता रहा हूं यह सुन लेगी है वो भाई 22 दरहम की थी और अगर आपने रिया काल में लेनी है तो 27 रियाल की थी ठीक है जी तरहम 22 की थी 27 रियाल की थी तो यह रियाल का और अधर हम का वहाँ पर फरक है जी तो अभी आपको बेंकों के सबसा रहता हूं बैंक अच्छी जिजिरा की बात करें तो बामन रुपए 8 पैसे रेट है याज़का 10 रेल फीस के 07 बैंको 12 रुपए 13 पैसे रेट मिलेगा और 23 रियाल फीस है मनिगरम की बात करें तो 40 पैसे 23 रियाल फीस के साथ है एन्ट बी बैंक की बैंक बात करें तो 200 रुपए 8 पैसे 15 रियृ फीस के साथ कर दो है